तो गाइस जैसे कि आप लोगों ने लास्ट एपिसोड के एंड में देखा था, यहाँ पर एक काउ डीमन ने उनके ऊपर अटैक कर दिया होता है। वो जैसे अपने पंच से उस जेल को तोड़ने लगता है कि तभी उसके दिमाग में कुछ आता है। वो कहता है, अरे इस जेल की मजबूती ऐसा लगता है कि इसके ऊपर पहले जो रजिस्ट्रेशन लगा हुआ था अब वो मौजूद नहीं है। अब बिना किसी रजिस्ट्रेशन के मैं तो इस जेल को अगरबत्ती की तरह, एक मोमबत्ती की तरह ब्लास्ट करके खोल सकता हूँ। ये बोलते से वो हंसना शुरू कर देता है और अपने साथियों से कहता है, जल्दी से यहाँ पर आओ। वो लोग साथ में मिलकर इसको स्मैश करते हैं। तो वो सारे फटाक से अपने कंधे ठोक कर उस दरवाजे को तोड़ना शुरू कर देते हैं। लिन अंदर परेशान होने लगता है, कहता है डम, वो जियांग जेंगमैन वो तो एक नंबर के चुड़ैल निकली, ऐसा लगता है कि अब मेरे को कोई दूसरा प्लान सोचना होगा। और फिर साथ ही उसके नज़र नेशनल मास्टर पर पड़ती है। वो कहता है तो तुम अभी भी सोने का नाटक कर रही हो, ठीक है फिर मेरे पास एक रास्ता है जिसमें मैं तुम्हारा यूज़ करूँगा। जियांग जेंगमैन ने मेरे को जो इंस्पिरेशन दी है उसके साथ मैं अपनी कल्टीवेशन, डिवाइन सोल और फिजिकल बॉडी तीनों को ही डीपली इनकरेज कर सकता हूँ, जिससे मेरी कल्टीवेशन भी एनहेंस हो जाएगी। और वो ऐसा कहते हुए नेशनल मास्टर के करीब आने लगता है तो वो फटाक से उठ जाती है, चिल्लाते हुए कहती है नो प्लीज़ ऐसा मत करो कि तभी वो आसपास देखती है, वो अलग ही जगह पर आ गई होती है। वो कहती है आखिर मैं कहाँ पर हूँ। लिन उसके सामने आ जाता है एक डंडा पकड़े हुए और उसे बता रहा होता है कि ये तुम्हारा सी ऑफ कॉन्शियसनेस है डीमन, बाहर की दुनिया में जो तुमने क्राइम कमिट करा था मैं उसके लिए तुमको माफ़ करता हूँ डीमन। यह सुनते से नेशनल मास्टर कहती है वो सारी तुम्हारी गलती थी, मैं थोड़ी केयरलेस हो गई थी और मेरे डेस्पिरेशन की वजह से वो दूसरी रेसेस अट्रैक्टेड हो गई। लिन उसे डंडे मारना शुरू कर देता है, कह रहा होता है लेट you cultivate, तुम्हें कल्टीवेट करना होगा या फिर करवाना होगा मुझे, ऐसे कुछ बोल रहा होता है वो। वो कहते हैं you pervert please ऐसा मत करो। लिन कहता है ऐसा लगता है कि तुमको कड़ी सज़ा देने के लिए मुझे अपने कीमती सामान का यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हें तब तक माफ़ नहीं कर सकता जब तक कि मैं तुम्हें भी तुम्हारी सोल को भी अपनी कल्टीवेशन के लिए यूज़ नहीं कर लेता। नेशनल मास्टर कहती है मैं तुम्हारे साथ कभी भी कोऑपरेट नहीं करूँगी। नील अपने कपड़े उतारते हुए कहता है ये बात तो तुमने तब भी कही थी जब तुम होली कैपिटल में थी। और फिर साथ ही वो उसके साथ शुरू हो जाता है। और फिर इसके बाद हमें जेल के बाहर का सीन दिखाया जाता है। वो डीमंस अंदर जाके देख रहे होते हैं तो उनमें से कह रहा होता है बॉस बॉस इनके पोजेस वाकई में बहुत ज़्यादा अजीब हो रहे हैं, ज़रा देखिए आपको क्या लगता है कि ये लोग क्या कर रहे हैं। उन उसकी बात सुनने के बाद वो सांडा अंदर जाके देखता है तो जो नेशनल मास्टर थे वो नीचे पड़े हुए हाँफ रही होते हैं, जबकि इनकी बॉडी मटक रही होती है। और वो कह रहा होता है बताओ क्या मेरा बड़ा नहीं है क्या तुम अभी भी मेरे को मना करने की हिम्मत करोगी। और ये सब देखकर उस काउ डीमन को बेहद गुस्सा आता है, इससे बदचलन औरत ने मुझे गुस्सा दिला दिया है, अब मैं और इंतजार नहीं कर सकता, मेरा चाकू लेकर आओ। वो कहता है ठीक है बॉस ये रहा, और वो चाकू उसके हाथ में जाके थमा देता है। तो वो अपने चाकू का यूज़ करते हुए एक खतरनाक स्ट्राइक मार के जेल के सलाखों को तोड़ डालता है और अंदर जाकर इनके पेट पे एक जोर की लात मार के उसे गिरा देता है और कहता है बदमाश अब मैं तेरे सामने ही इस औरत के साथ मजे करूंगा जिसे तुझे पता चल जाएगा कि मेरी बेइज्जती करने का क्या परिणाम होता है। और फिर वो नेशनल मास्टर की तरफ आगे बढ़ता है उसको टच करने के लिए, लेकिन नेशनल मास्टर पहले ही रिस्पॉन्स करना शुरू कर देती है। उसके रिएक्शन देखकर वो बेचारा भी कंफ्यूज हो जाता है, कह रहा होता है आखिर ये कैसे रिएक्शन है, क्या मेरे पास किसी तरह का स्पेशल टैलेंट है कि मैं बिना छुए ही कि तभी यहाँ पर लिन को होश आ जाती है और फिर वो फटाक से उसके ऊपर अटैक करके उसे दूर उड़ा देता है। वो दूर दीवार में जाकर लगता है। उसके चमचे कहते हैं, बॉस, क्या आप ठीक हो? कि तभी उन लोगों के ऊपर लिन अपने फायर से अटैक कर देता है और बोल रहा होता है, मैंने अपने सिल को फिर कैसे थोड़े टाइम के लिए अनलॉक कर दिया है। वो सांडा घबरा जाता है, कह रहा होता है, इम्पॉसिबल, आखिर तुम्हारी कल्टीवेशन इतनी ज़्यादा स्काई रॉकेट कैसे हो सकती है? लिन कहता है, ये तो बस थोड़े से इंप्रूवमेंट है और तुम यहाँ पर इसको बड़ा चढ़ा कर बता रहे हो। वो सांडा भी आगे से अटैक करने के लिए बढ़ता है और कह रहा होता है, मैं क्यूनो ट्राइब का मेंबर हूँ, मेरी फिजिकल बॉडी अनपैरालेटेड है, यहाँ तक कि अगर तुमने मेरे से भी ज़्यादा अपने कल्टीवेशन को बढ़ा लिया है तभी इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि तुम मेरे सामने जीत पाओगे। और वो लिन के साथ अपने पंच से पंच टकराता है। लिन बोलता है, अब जबकि मेरी बॉडी भी अनराइवल्ड है तो जब मैं तुम्हें कुक करूँगा तो तुम काफ़ी टेस्टी हो जाओगे। और वो एकदम से अपनी फायर के अमाउंट को बढ़ा के उसके ऊपर छोड़ देता है तो देखा जाता है वो पूरा राख बन जाता है। लिन कहता है, ओ डैम इट, मैंने कुछ ज़्यादा कुक कर दिया। और फिर यहाँ पर लिन के अंदर से इन इंसेंस खत्म हो जाता है जो कि उसने नेशनल मास्टर से अब्जॉर्ब करा था, तो उसकी कल्टीवेशन डबल से गिर जाती है और वो फिर किसी टेन रेमल में आ जाता है। नेशनल मास्टर भी उठ खड़ी होती है और कहती है, वो मेरा इंसेंस था, तुमने एक्चुअली मेरे इंसेंस को अब्जॉर्ब कर लिया, क्या तुम किसी दूसरी रेस के सेडेक्टिव डीमन हो? लिन कहता है, तुमने उस प्रोसेस को एंजॉय करा जो कि मैंने आउटकम के ऊपर फोकस करा। इसे ही कहते हैं कि हर पर्सन वो लेता है जिसकी उसे ज़रूरत होती है। यह सुनते से नेशनल मास्टर चिल्लाते हुए कहती है, आखिर किसने उस प्रोसेस को एंजॉय करा? हाँ, यह सुनते से लिन उसके करीब बढ़ते है और कह रहा होता है, तुम्हारी इतनी हिम्मत तो फिर चलो फिर कैसे करते हैं कि तभी यहाँ पर एक बड़ा सा हाथ आता है उन दोनों की तरफ, तो वो दोनों ही फटाक से वहाँ से भागना शुरू कर देते हैं। और लिन कह रहा होता है, आखिर ये क्या था? नेशनल मास्टर कहती है, ये कुछ ऐसा नहीं है जिसे मैं खुद लेकर आई हूँ, ये एक जाइंट डीमन है जो कि ओरिजिनली दूसरी मंजिल पर कैद था। कि तभी पीछे से दो हाथ आते हैं और वो नेशनल मास्टर को कस के पकड़ लेते हैं। वो एकदम घबरा जाती है और ये जूनियर सिस्टर होती है और वो हंसते हुए कहती है, you little विच, तुम यहाँ पर लिन के साथ अकेले रहने की अपॉर्चुनिटी हासिल करना चाहती थी, क्यों अब वापस जाओ। और वो यहाँ पर उसको इस जेल से निकाल के बाहर भेज देती है। लिन बोलता है, यू लू यांग, क्या तुमने हेनियान को यहाँ से बाहर निकाल दिया? और वो मुँह फुलाते हुए कहती है, हाँ, क्या तुमने देखा नहीं तो क्या हुआ, क्या तुमको मेरे कंपनी के साथ कोई प्रॉब्लम है? और मैं अट्रैक्ट हुए मॉन्स्टर्स को अपने प्रैक्टिस टेक्निक के साथ संभाल सकती हूँ ईजिली। लिन कहता है, मेरी प्रॉब्लम ये है कि आखिर तुमने हेनियान की वजह मुझे यहाँ से बाहर क्यों नहीं निकाला? वो कहती है, क्या तुम पागल हो गए हो, मैं हेनियान के बदले में यहाँ पर आई हूँ, अगर मैंने तुमको यहाँ से बाहर निकाल दिया तो क्या ऐसे में सेक्टर मास्टर मेरे से कुछ नहीं कहेंगे? वैसे मुझे अब अपनी ज़िंदगी की परवाह नहीं, क्या तुम जानते हो इस समय बाहर क्या हो रहा है? लिन कहता है, अब जांगमैन फिर किसे कौन सी हड़कंप मचा रही है? तभी एक जाइंट हाथ आता है इनकी तरफ। जूनियर सिस्टर फटाक से लिन को पकड़ लेती है और हंसते हुए कह रही होती है, मैं तुमको रास्ते में बताऊंगी, फिलहाल मैं तुमको किसी सेफ जगह पर ले चलती हूँ। और वो वहाँ से गायब हो जाते हैं। उस जाइंट मॉन्स्टर के कंधे के ऊपर एक फीमेल डीमन भी बैठी हुई रहती है जो कि कहती है, you stupid giant demon, तुमने उन खिलौनों को ऐसे जाने दिया, अपन उनके साथ काफ़ी मज़े कर सकते थे यार, जल्दी से अपने क्लोन कैप्चरिंग का यूज़ करो और उसे पकड़ कर यहाँ पर वापस लाओ। ये सुनते से वो जाइंट डीमन अपने अंदर से कुछ छोटे छोटे रॉक टाइप मोशन रिलीज करता है, क्लोन टाइप होंगे उसके। और फिर इसके बाद हमें हिबल घोष वैली के बाहर का सीन दिखाया जाता है। यहाँ पर हिबल वैली घोष के मास्टर ने काफ़ी सारे लोगों को इकट्ठा कर लिया होता है और वो लोग आपस में बातें कर रहे होते हैं, आखिर चल क्या रहा है यहाँ पर। सेटर मास्टर ने सडनली अपन लोगों को यहाँ पर बुला लिया और वो कह रही थी कि उन्होंने और वो कह रही थी कि उन्होंने सेत द्वारा छोड़े गए ट्रेजर को ढूंढ लिया है। लड़की बोलती है हाँ मैंने भी इस बारे में सुना है, सेत ने जो ट्रेजर छोड़ा छोड़ा है वो कोई ऑब्जेक्ट नहीं बल्कि एक पर्सन है और जांग सेट मास्टर ने फिलहाल उसे डीमन सप्रेसिंग जेल के अंदर कैद कर दिया है। और यहाँ इस भीड़ में जुआन और लुबे भी होते हैं। उनके बात सुनने के बाद लुबे थोड़ी घबरा जाती है और बोल रही होती है कि उन लोगों ने लिन को पकड़ लिया, क्या वो ठीक होगा? तुम चिंता मत करो, लिन को नुकसान पहुंचाने से उनको कोई भी बेनिफिट नहीं होने वाला, तुमको ज़्यादा फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, फिलहाल तुम अपनी पहचान को छिपाने पर ज़्यादा ध्यान दो। लुबे बोलती है तुम निश्चित रहो, इस कल्टीवेशन की दुनिया के इस बिग इवेंट के अंदर ऐसी बिल्कुल भी पॉसिबिलिटी नहीं है कि कोई दूसरा पर्सन यहाँ पर भेष बदल के अंदर आ जाएगा कि तभी उन्हीं के सामने कोई पर्सन अपने विग उतार के ज़मीन में फेंके चिल्लाते हुए कहता है लिन यू बास्टर्ड, मैं तेरे को तीन दिन से भेष बदल कर ढूंढ रहा हूँ और तो फिर कैसे मेरे साथ खेल गया। और फिर हमें लिन का सीन दिखाया जाता है जो कि यून के साथ कहीं पर छुपा हुआ रहता है। यून कहती है क्या तुम अंदर आ गए हो? लिन कहता है ऑफ कोर्स, मैं पहली बार एंटर नहीं कर रहा हूँ, और क्या तुम मुझसे ज़्यादा फेमिलियर नहीं हो तो आखिर ये ऑब्वियस क्वेश्चन क्यों पूछ रही हो? यून बोलती है ऐसा इसलिए क्योंकि तुम पहले भी अंदर बाहर आते रहते थे, इसलिए मैं थोड़ी अनश्योर हो गई हूँ। लिन बोलता है बकवास, ये जगह ऑब्वियसली बेहद ही खतरनाक है, आखिर बिना किसी सेफ्टी मेजरमेंट के कौन यहाँ पर एंटर करेगा। और ये लोग डीमन सप्रेसिंग जेल के थर्ड फ्लोर पर आ गए होते हैं। वो लोग थोड़ी ऊंचाई पर होते हैं और नीचे घर टाइप के कुछ बने हुए रहते हैं, जिनको देखकर जो यून है वो थोड़ी हैरान हो जाती है और बोलती है मैंने ये बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं करा था कि डीमन किंग अपने स्ट्रॉन्ग होल्ड को डीमन सप्रेसिंग जेल के थर्ड फ्लोर पर इतना एक्सपेंड कर लेगा। ऐसा लगता है कि हम वाकई में थर्ड फ्लोर के अंदर एंटर कर गए हैं। लिन कहता है लेकिन डीमन जेल के अंदर ऐसी जगह आखिर क्यों मौजूद है? जियांग जिंगमैन इन एलियन रेसेस को मार क्यों नहीं देती? यून बोलती है ये वाकई में कैस्टलिज्म का बहुत ही भयानक पहलू है, इन एलियन रेसेस को एक्चुअली मारा नहीं जा सकता। सभी एलियन नस्लें प्रीमोडियल सोर्स के स्प्लिट होने से उत्पन्न हुई हैं और मौत के बाद वो अपने सोर्स पर वापस लौट आती हैं और प्रीमोडियल एनेस्टर के साथ फिर से मिल जाती हैं। लिन कहता है आखिर इसका क्या मतलब हुआ, जब मैंने अभी अभी उन एलियन रेसेस को मारा था तो मेरे को तो कुछ भी असामान्य नजर नहीं आया। यून बोलती है एक, एक एग्जाम्पल के तौर पर तुम क्यों एलियन रेस को ले सकते हो, वो सभी पैदल सैनिक कोन्यू एनिस्टर के प्रीमोडियल सोर्स के स्प्लिट होने से पैदा हुए हैं और मरने के बाद वो अपने सोर्स पर वापस लौट जाएंगे और कोन्यू के एनिस्टर्स के साथ फिर से मिल जाएंगे। लिन कहता है इस तरह से तो फिर वो काफ़ी ग्रोथ और बेनिफिट हासिल कर लेते होंगे। कुनयुन के एनेस्टर्स पूरी दुनिया भर में फैले हुए हैं तो इंसानियत जाति बस कटुए घास बनकर रह गई है। यून बोलती है डेट्स राइट, उनमें से ज़्यादातर एनेस्टर्स कल्टीवेट नहीं कर सकते, इसलिए वो इस मेथड को लेकर आए हैं एलियन क्रिएट करने वाले मेथड को। और जब भी वो एलियंस रेसेस काफ़ी सारी संख्या में इकट्ठा हो जाएंगे तो फिर वो डिवाइन कॉन्टिनेंट के ऊपर अटैक कर देंगे। लिन बोलते हैं अब जबकि एलियन रेसेस मौत के बाद अपने सोर्स पर वापस लौट जाती हैं तो आखिर इस डीमन सप्रेसिंग जेल का क्या उद्देश्य हुआ? यून बताती है इस डीमन सप्रेसिंग जेल की ओरिजिन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, यहाँ मरने वाले यहाँ मरने वाले एलियन रेसेस सोर्स का हिस्सा बनने के बाद भी अपने संबंधित एनिस्टर्स के पास वापस नहीं लौट सकते। एलियन कहता है तो उन एलियन रेसेस को यहाँ पर पकड़ कर लाएँगे और मारेंगे, है ना? यून बोलती है हाँ ओरिजिनली प्लान तो यही था, लेकिन यहाँ का सोर्स काफ़ी लंबे टाइम से अपने ओरिजिनल फॉर्म से अलग हो गया है और आपसी फ्यूज़न से अब एक नया एनिस्टर बन गया है और यह अपने आप को ब्लड एनिस्टर बुलाता है। लिन कहता है तो असल में जंग जिंगमैन यहाँ पर मेरे को टेस्ट कर रही है कि मैं इस ब्लड एनिस्टर से निपटने का कोई रास्ता ढूंढ पाता हूँ कि नहीं। यून बोलती है डेट्स राइट और अभी बाहर की दुनिया में बहुत सारे कल्टिवेटर्स हमारे सेंटर में इकट्ठा होकर ये सब कुछ देख रहे हैं और विटनेस कर रहे हैं अपनी आँखों से तुम्हारी पावर को। तुमको यहाँ पर अपनी सेहत की पावर को अनलिश करते हुए इस दुनिया को प्रोटेक्ट करना होगा और फिर वो तुम्हारे विटनेस हो जाएँगे। ये सुनते से ही लिन एक गहरी सांस लेते हुए कहता है डैम it फिर कैसे नहीं? मैं तो बस एक तीन सौ साल का बच्चा हूँ, क्या तुम लोग मेरे ऊपर कुछ ज़्यादा बर्डन नहीं डाल रहे हो? कि तभी ऊपर वाले एक चट्टान से वही रोग मोशरा आ जाता है और वो इनको देख के हंसना शुरू कर देता है। लिन को एहसास हो जाता है कि कोई आ रहा है, वो भटकते पीछे मुड़ के देखता है तो आसमान से वही जाइंट मोशर यहाँ पर गिर पड़ता है और वो गुस्से के साथ उन्हीं की तरफ़ देख रहा होता है। लेकिन कहता है ये तो वही फॉरेन रेस है जो कि जस्ट अभी हमारा पीछा कर रही थी कुछ देर पहले और वो उनको पकड़ने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाता है। यून कह रही होती है, हो नो, ये तो वाइट हायर्ड ब्लड पोपिल है, ये तो एक रॉयल फैमिली के newly born blood related foreign race लग रही है। और वो फटाक से यहाँ पर पोर्टल ओपन कर लेती है और लिन का हाथ पकड़ के उसको खींचते हुए ले जाने लगती है और कह रही होती है, लिन तुम बिल्कुल भी परेशान मत हो, असेसमेंट के बारे में बिल्कुल भी चिंता मत करो, बस मेरे को फॉलो करो इमीडिएटली। पर लिन उसे अपना हाथ छुड़ा लेता है क्योंकि उसकी नज़र उस जायंट डीमन के ऊपर खड़ी हुई लड़की के ऊपर पड़ जाती है। वो कहता है तो ब्लड क्लैन के चीफ इस तरह के दिखती है और वैसे भी पूरी दुनिया को बचाने की ज़िम्मेदारी मेरे ऊपर है, तो आफ्टर ऑल मेरे को इसका सामना तो करना ही होगा। लिन का इतना बदला हुआ रवैया देखकर यून काफ़ी हैरान हो जाती है। लिन अपने भाई खोल के खड़ा हो जाता है, कह रहा होता है कम ऑन आ जाओ, तो वो डीमन लिन को पकड़ लेता है। लेकिन लिन तो बहुत ज़्यादा खुश हो रहा होता है और वो फटाक से उस लड़की से पूछता है, यंग लेडी क्या मैं तुमसे कुछ पूछ सकता हूँ, तुम्हारी उम्र कितनी है, तुम रहते कहाँ पर हो और क्या तुम शादीशुदा हो? वो लेडी बोलती है कि तुम पागल हो, चलो जाने दो, फिलहाल यहाँ से चलते हैं। और साथ ही वो अनाउंस करते हुए कह रही होती है डीमन जेल में अब चेंजेस आ गए हैं, तो जल्दी से एक दावत को तैयार करो और आदरपूर्ण बड़े एनेस्टर को बाहर आने के लिए इनवाइट करो, मेरे पास बड़े एनेस्टर को देने के लिए कुछ अच्छा है। ये सुनते से ही सारे डीमन नारे लगाना शुरू कर देते हैं, ब्लड स्प्रेड जिंदाबाद। और फिर इसके बाद हमें बाहर का सीन दिखाया जाता है, सब लोग एक आईने या कुछ भी या पोर्टल जो भी हो उसके ज़रिए देख रहे होते हैं कि अंदर क्या चल रहा है, और वो ये सब देखकर काफ़ी हैरान हो, हो गए होते हैं कि इनको ऐसे पकड़ लिया उन लोगों ने। और पीछे खड़ा पर्सन कह रहा होता है ये कितना ज़्यादा रेडिकुलस है, हम लोग थाउजेंड मिलकर ट्रैवल कर गए यहाँ पर बस इस पर्सन को देखने के लिए आए थे जिसने खुद ही हार मान ली, ऐसा लगा देखने से। और साथ ही वो चिल्लाते हुए लीडर से बोलता है तुम लोग तो क्लेम कर रहे थे कि ये सेत का डिसाइपल है, लेकिन ऐसा लगता है कि स्प्रेड वैली वालों ने इसको खुद अच्छे से एक्नॉलेज नहीं करा, कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम चाउनू सेक्टर वाले सेत की लेगेसी के ऊपर खुद के मैनोपुलेट करवाना चाहते हो और हमारे सामने ये झूठ दिखा रहे हो। जांगमैन कहती है आखिर तुम्हें जल्दी किस बात के, लिन अभी भी वहाँ पर है और आज जो कुछ भी होगा उसके बाद ही हम लोग अपना एक जजमेंट जजमेंट कर सकते हैं। और वो बंदा कहता है, फिर भी मेरे को विश्वास नहीं कि जैसा ना समझ बचा उसे ग्रेट डिजास्टर को रिसॉल्व कर सकता है। ठीक है, चलो थोड़ा इंतज़ार करते हैं और, और देखते हैं। और फिर इसके बाद हमें उस जेल के अंदर डेमन किंग स्ट्रॉन्ग होल्ड का सीन दिखाया जाता है। यहाँ पर डेमन लोग आग जला के पार्टी कर रहे होते हैं और पीछे एक कमरा होता है जिसके अंदर लिन को चैन से बांधकर एक खोलते हुए पानी में तला जा रहा होता है और उसके सामने वही डीमन लेडी भी खड़ी हुई रहती है। तो लिन का शो ऑफ करना तो बनता है। वो कह रहा होता है, अरे इस वाटर का टेम्परेचर अभी भी काफ़ी नहीं है, क्या तुम और ज़्यादा एफर्ट नहीं कर सकती? वो लेडी बोलती है, आखिर तुम किस बात पर हंस रहे हो और तुमने खुद को क्यों पकड़वाने दिया? और वैसे भी एक बार जब बड़े नेचर बाहर आ जाते हैं, भले तुम ठीक से पको भी ना, तुम कच्चे ही हो, तभी वो तुमको खा जाएंगे, उनको कच्चा खाने में भी कोई बुराई नहीं है। लिन बोलता है, मैं तो बस इसलिए हंस रहा था क्योंकि किसी को अपनी आने वाली मौत का एहसास ही नहीं होता और मैं ये बिल्कुल भी नहीं देख सकता, इसलिए मैं यहाँ पर उसे फेयरवेल देने के लिए आ गया हूँ। यह सुनते से वो नाराज़ हो जाती है और चिल्लाते हुए कहती है, बकवास, जल्दी से फायर पावर को बढ़ाओ। तो छोटे डीमन फूक मार मार के आगे को बढ़ाने लगते हैं। लिन स्माइल करते हुए कह रहा होता है, प्रीमोर्डियल ओरिजिन। यह सुनते से वो लेडी हैरान हो जाती है और चिल्लाते हुए कहती है, आखिर तुम इसके बारे में क्या जानते हो? लिन कहता है, अगर तुम चाहते हो कि मैं इसके बारे में तुम्हें बताऊं तो तुमको यहाँ मेरे पास आकर मेरे साथ में नहाना होगा। वो लेडी बोलती है, क्या तुमको मेरे साथ खेलना आसान लगता है? लिन कहता है, नाराज़ काहे होती हो, चलो अब लोग एक शर्त लगाते हैं, जैसे ही मैं तुमको कुछ बताऊंगा तुम एक कदम आगे बढ़ाकर मेरे करीब आओगी, तो क्या ख्याल है इस बारे में? उसके बाद सुनने के बाद वो लेडी थोड़ा सोच में पड़ जाती है और अपने सभी डेमन से कहती है, तुम लोग यहाँ से बाहर चले जाओ, मैं इस पर्सन को अकेले कुक करना चाहती हूँ। तो वो सारे यहाँ से बाहर निकल जाते हैं। लिन कहता है, पिछले दो दिनों के मेरे कैलकुलेशन के हिसाब से दुनिया के ज़्यादातर प्रेमोडियल बीइंग्स जन्मजात कारकों से पैदा हुए हैं, जबकि जबकि तुम्हारे ब्लड क्लैन की प्रोमेडियल एग्जिस्टेंस अर्जित कारकों से पैदा हुई है, तो ये तुम्हें बहुत ज़्यादा कमज़ोर बना देता है। तो शर्त के हिसाब से वो लेडी भी आगे बढ़कर पानी में उतरने लगती है और बोल रही होती है, गो ऑन, कंटिन्यू करो, मैं जानना चाहती हूँ कि तुम इन सब के बारे में कितना जानते हो। लिन कहता है, ब्लड क्लैन के प्रोमोडियल बीइंग्स दूसरे प्रोमोडियल बीइंग्स के इंसेंस को अब्जॉर्ब कर लेते हैं और दूसरों के इंसेंस को जब्त करने की एबिलिटी भी रखते हैं। तो ये नेचुरल है कि अनफॉरेन रेसेस के प्रोमोडियल बीइंग्स तुम्हारे प्रति शत्रु तुम्हारे प्रति शत्रुता रखेंगे और जब भी उनका सामना तुम्हारे क्लैन के किसी बीइंग से होगा तो वो उसे मारने की कोशिश करेंगे। और शर्त के हिसाब से वो लेडी लिन के और करीब आने लगती है पानी में चलते हुए। लिन बोलता है, इसलिए यह कहने के बजाय कि डीमन जेल प्रोमोडल बीइंग्स के अस्तित्व को जो बात दबाती है, यह कहना ज़्यादा सटीक होगा कि जो ब्लड क्लैन है वो यहाँ पर इस जेल में छुप कर रह रहा है और धीरे धीरे अपनी पावर को इकट्ठा कर रहा है, लेकिन जब एक बड़ी डिजास्टर की सिचुएशन होगी तो तुम्हारा ब्लड क्लैन बच नहीं पाएगा, उसके पास बचने का बिल्कुल भी टाइम नहीं होगा। और साथ ही वो उस लेडी से कहता है, थोड़ा और करीब आओ। वो कहती है, हम लोग पहले एंड पर आ चुके हैं, अब कितना करीब, अब यहाँ से और करीब नहीं जाया जा सकता। लिन कहता है, क्या तुमने कभी इस दुनिया में एक फुट की दूरी के बारे में सुना है? ये सुनते से वो थोड़ा शर्माना शुरू कर देती है, थोड़ा हेजिटेट कर रही होती है, लेकिन आखिरकार वो लिन से चिपक जाती है बिल्कुल।
और कह रही होती है ठीक है कंटिन्यू करो। लिन बोलता है एक बार जब इंसानी टेरिटरी का एंड हो जाएगा तो उन फॉरेन एलियन बींग्स के द्वारा इस डीमन जेल को भी ढूंढ लिया जाएगा और फिर तुम्हारा ब्लड क्लैन भी नहीं बच पाएगा, तुम लोग भी मौत के घाट उतरे जाओगे और तुम्हारे पास बचने के लिए बिल्कुल भी टाइम भी नहीं होगा। यह सुनते से वो नाराज़ हो जाती है और लिन के ऊपर अटैक कर देती है। लिन कहता है सिर्फ मैं ही हूँ जो तुम्हारी हेल्प कर सकता है। लिन की बात सुनने के बाद वो उसकी बेड़ियाँ खोल देती है और बोलती है मैं बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हूँ, हालांकि मैं भी एक प्रोमोडियल बीइंग्स हूँ, लेकिन मैंने अभी तक इस जेल के फॉरेन रेसेस के ऊपर कम्प्लीटली जीत हासिल नहीं करी है। मैं उन्हें डराने के लिए बस एक पावरफुल और मिस्टीरियस एल्डर एनेस्टर की रचना कर सकती हूँ, इसके अलावा कुछ नहीं। तो आखिर तुम मेरी किस तरह से मदद करने वाले हो? लिन मौके पे चांस मारते हुए उसको पकड़ के अपने से चिपका लेता है और कहता है पानी ठंडा हो गया है, क्यों ना आप लोग इसे उबाल दें। फिर वो लड़की भी आगे से रेसिस्ट नहीं करती। और फिर इसके बाद हमें बाहर की दुनिया का सीन दिखाया जाता है। वो दोनों पानी के अंदर चले गए होते हैं। तो ये देखकर यहाँ के लोगों का मूड बिगड़ जाता है। वो कहता है आखिर ये सब क्या था यार, वो सारे फ्यूचर्स कहाँ चले गए, मैंने इसके लिए पे करा था यार। और दूसरा कह रहा होता है यहाँ तक कि मैंने अपने पेंट्स भी उतार दिए थे और अब ये क्या हो गया। और शायद यहाँ पर लीडर ने उन विजुअल्स को छुपा दिया है, शायद ऐसा भी हो सकता है। तो दिखाया जाता है एक लीडर चलाते हुए कहता है ये एब्सोल्युटली बिल्कुल ही बेकार है, ये बिल्कुल ही बेतुका है। क्या चाउनू सेक्टर हमें यही एक्सप्लोइटेशन दिखाने के लिए यहाँ पर लाया है? अगर चाउनू सेक्टर उस पर्सन का यूज़ करना नहीं जानता तो उसे अपने पास रखने के बजाय उसे हम सेलिब्रेसी सेक्टर वालों को दे देना चाहिए, हम उसे संभाल लेंगे। लीडर बोलती है मार्शल लियो आप आखिर आपका इरादा क्या है? मार्शल लियो बोलता है और वो ग्रेट सेज पहले इस वर्ग में जा चुकी है और उसके द्वारा इस दुनिया में छोड़ी गई एक चीज़, एकमात्र चीज़ बस वही एक पर्सन है, इसलिए हम यहाँ पर प्राचीन रीति रिवाजों को फॉलो करेंगे। और वो यहाँ पर शायद कुछ लिन की बलि चढ़ाने की बातें कर रहा होता है, उसके खाल उधेड़ कर भूसे की सुइयाँ लगा कर पता नहीं क्या क्या कर कर, और फिर वो उसके ज़रिए जो ग्रेट से थे ना उसको वापस बुलाएगा इस दुनिया में, जिससे वो यहाँ पर आ जाएगी। और जो विदेशी जनजातियाँ हैं ना एलियन वाले बींग्स, उनसे जो यहाँ पर डिजास्टर होने वाला है उसको शांत करेंगी। ये सुनने के बाद लीडर बोलती है तो आखिर तुम कैसे जानते हो कि ग्रेट सेत इसके लिए तुमको जवाबदाही नहीं ठहराएंगे? वो एल्डर बोलता है चीज़ों के बिग स्कीम्स में एक सेत वो नहीं है जो कि पर्सनल इमोशंस की उपेक्षा करेगी। अगर वाकई में दोष लगाया जाएगा तो मैं इसे अपने कंधे के ऊपर उठाने के लिए तैयार हूँ। तभी यहाँ पर लुबे बोल पड़ती है यह बहुत ही ज़्यादा रिडिकुलस है, तुम यहाँ पर राइटनेस और जस्टिस के बारे में बातें कर रहे हो, लेकिन इन रियलिटी तुम बस मौत से डरे हुए हो और यहाँ पर दूसरे लोगों का यूज़ कर रहे हो, दूसरे लोगों को मार कर उस ग्रेट के उस ग्रेट दूसरे लोगों को मारकर उस ग्रेट डिजास्टर से बचने की कोशिश कर रहे हो। मेरे पास तुम्हारे लिए बस एक ही क्वेश्चन है, अगर तुम्हारा यह मेथड फेल हो जाता है तो क्या फिर तुम अपनी ज़िंदगी से इसकी कीमत चुकाओगे? वो लुबे को देखकर हैरान हो जाता है और फिर ये सीन यहाँ पर कट हो जाता है। अपन को डीमन किंग स्ट्रॉन्ग होल्ड का सीन दिखाया जाता है। यहाँ पर सभी लोग पार्टी कर रहे होते हैं और बेहद ही खुश हो रहे होते हैं। एक डीमन हंसते हुए कहता है हमने एक कल्टीवेटर को जिंदा पकड़ लिया और ये वाकई में बेहद ही खुशी की बात है, हर कोई यहाँ पर जी भर कर पियो। और फिर ठीक इस मोमेंट पर अपन को दिखाया जाता है पानी से इनकी लेडी डीमन बाहर आ जाती है और कह रही होती है अब और नहीं, वाटर बहुत ज़्यादा ड्राई अप हो चुका है। लेकिन पानी से बाहर आ जाता है और बोल रहा होता है कि यह बहुत ही ज़्यादा प्लेजरफुल नहीं था और ऐसा लगता है कि अब मेरे सिल थोड़ी ढीली हो गई है।
शायद चाय के समय तक ही बस। ये देखकर वो डीमन गर्ल हैरान हो जाती है और बोलती है इम्प्रेसिव, आखिर ये किस तरह की पावर है। और फिर साथ ही वो मुस्कुराते हुए पानी से बाहर आकर लिन के पास आ जाती है और बोल रही होती है, क्या तुम्हारा मतलब वो ये तुमने पहले मुझे स्ट्रॉन्ग बनाने की बात कही थी my husband. लिन बोलता है जो मैंने पहले कहा था वो ये था कि मैं दूसरे प्रोमोडियल बीइंग से निपटने में तुम लोगों की हेल्प करूँगा, लेकिन मैंने ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहा था कि मैं तुम्हें स्ट्रॉन्गर बनाऊँगा, इसलिए एडिशनल रिक्वेस्ट के साथ तुमको एडिशनल कीमत तो चुकानी पड़ेगी। और साथ ही वो उसके माथे पर कुछ कर देता है जिससे उसके माथे पर बैंगनी कलर का निशान सा उभर आता है। वो कह रही होती है अरे ये तो मेरा प्रीमोडियल इम्प्रिंट है। और फिर लिन यहाँ पर कुछ करता है और फिर वो उसको चेयर से पकड़कर अपने करीब ले आता है और कहता है सिर्फ क्लोज रिलेशनशिप के साथ ही ये हो सकता है और इसके लिए मुझे तुम्हारे साथ और भी ज़्यादा इंटीमेट वाली चीज़ें करनी पड़ेंगी, तुम समझ रही हो ना। वो भी आगे से कहती है मैं समझती हूँ मास्टर। ये सुनते से लिन उसे अपने से चिपका लेता है और कहता है चलो फिर मैं तुम्हारी हेल्प करता हूँ तुम्हारे सेक्रेड इंसेंस को वापस पाने में। और बस गाइस इस एपिसोड के लिए इतना ही। अब बाकी के स्टोरी आप लोग नेक्स्ट एपिसोड में जानेंगे। जब तक के लिए टू बी कंटिन्यूड।